देश में गेहूं और चावल की कीमतें एक दूसरे के विपरीत चल रही हैं। केंद्रीय पूल में स्टॉक की कमी और उत्पादन में आई गिरावट की वजह से त्योहारी सीजन के दौरान गेहूं की कीमतें बढ़ी हैं। दिल्ली में गेहूं का भाव बढ़कर 2550 रुपए प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। ध्यान रखिए, 2015 रुपए की पिछली एमएसपी थी, भाव 2550 रुपए इस समय बाजार में है। चावल की बात करें तो उसकी कीमतों में नरमी देखी जा रही है। त्योहारी सीजन से पहले गैर बासमती चावल लगभग पांच फीसद सस्ता हो गया है और बासमती चावल की कीमतें तो दस फीसद से ज्यादा गिर गई हैं। क्यों गिर गई हैं? क्योंकि धान की आवक का सीजन शुरू हो गया है, इस वजह से चावल के भाव पर दबाव बना हुआ है। सर, कीमतों का ये रुख, गेहूं का अगर देखें तो महंगाई है, चावल सस्ता है, कीमतों का ये रुख खाद्य महंगाई को लेकर क्या बता रहा है?
गेहूं की कीमतों को लेकर शुभम, जो खाद्य महंगाई का दबाव था वो और बढ़ता दिखाई दे रहा है। गेहूं की कीमतें छब्बीस सौ रुपये के आसपास पहुंच रही हैं, पच्चीस सौ पचास रुपये के आसपास पहुंच रही हैं। और अभी चूंकि गेहूं की नई फसल आने में में देरी है तो दो महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ दिख रही हैं। एक तो ये कि गेहूं की आवक भी इस समय बाजार में बढ़ी है। शायद फेस्टिवल सीजन और त्योहारी सीजन की जो मांग आती है गेहूँ की के आटे की त्योहारी सीजन में उत्पादन के लिए या स्नैक्स इंडस्ट्री की तरफ से, उस हिसाब से हम देख रहे हैं कि गेहूँ की सप्लाई भी मार्केट में बढ़ रही है, लेकिन उस आपूर्ति बढ़ने के साथ कीमतों में कमी नहीं आ रही बल्कि कीमत बढ़ रही है। जबकि इसका बिल्कुल उल्टा ट्रेंड हमको चावल में दिखाई दे रहा है। चावल में नई फसल की आवक आने से पहले धान की और चावल की आपूर्ति बाजार में बढ़ रही है। उसमें भी एक पहलू गैर बासमती चावल की कीमत में गिरावट का है, करीब पाँच परसेंट की गिरावट का। संभावनाएं मानी जा रही है कि अगर बाजार में पर्याप्त चावल नहीं आया तो शायद सरकार इसके निर्यात को पूरी तरह प्रतिबंधित कर देगी। अभी तो केवल ब्रोकन राइस पर प्रतिबंध लगाया गया। ये भी एक बड़ी वजह है, है ऐसा लग रहा है कि लोग कि लोग बाजार में नई फसल से पहले चावल की जो कीमत मिल रही है उसे उस पर बेहतर कीमत लेना चाहते हैं। लेकिन दोनों प्रमुख फसलों में और दोनों प्रमुख अनाजों की के संदर्भ में हमें अभी मौजूदा परिस्थिति में में खाद्य महंगाई पर दबाव बनता दिखाई दे रहा है। खासतौर से गेहूं को लेकर खाद्य महंगाई पर बढ़ता दबाव सरकार को एमएसपी तय करने में ज़्यादा बड़ी दिक्कत बनेगा, क्योंकि अगर पच्चीस सौ साढ़े पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के आसपास गेहूं की कीमत है तो सरकार रबी मौसम के लिए गेहूं का एमएसपी क्या तय करेगी, अब सबकी निगाहें इस बात।